Welcome to Study Squad. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Class 8 हिंदी की बुक का Chapter 6 Antim Daur ek। अंतिम दौर और ये जो चैप्टर है इसकी हम देखने वाले हैं इसमें Summary. अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो make sure to hit subscribe button. देखते हैं हम लोग, इससे पहले हम लोग Chapter 5 आपके जो टर्म 2 में आ रहा है Chapter 5 बना चुके हैं। लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सारे के सारे चैप्टर्स का जो भी हमने बनाए हुए हैं। भारत राजनीतिक और आर्थिक दृष्टि से पहली बार एक अन्य देश का पुछल्ला बनता है, यानी कि पुछल्ला यानी कि पिछलग्गू बनता है। पहली बार जो है भारत गुलाम बनता है किसी दूसरे देश का। अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना के बाद भारत के लिए एकदम से नई घटना थी। तो जब अंग्रेजी शासन हमारे देश में आया तो ये तो भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा नई चीज़ थी कि कोई दूसरा देश है जो हमारे देश को चला रहा है। नया पूंजीवाद सारे विश्व में जो बाज़ार तैयार कर रहा था उससे हर हालत में भारत के आर्थिक ढांचे पर प्रभाव पड़ा। पूंजीवाद, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कैपिटलिज्म। इसका मतलब होता है कि इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, इंडस्ट्रीज़ में बहुत सारा सामान बन रहा है और वो लोगों को बेचा जा रहा है। मतलब आप कई बार एड्स देखते हैं, हमें उन सामान की ज़रूरत भी नहीं होती, फिर भी हम सोचते हैं कि हम ख़रीद लें। यही कैपिटलिज्म का एक पार्ट है कि बहुत ज़्यादा लेवल पे, हाई लेवल पे फैक्ट्रियों में प्रोडक्शन हो रहा है, लोग काम कर रहे हैं और सामान बिक रहा है। यही होता है कैपिटलिज्म और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाने की इसमें कोशिश की जाती है। भारत अब अंग्रेज़ी आर्थिक ढांचे का गुलाम बन गया था और किसान भी अब उनको गुलाम बनकर रह गए थे। तो किसान या फिर हमारे देश का जो भी सिस्टम था, हमारे देश के बिजनेस, हमारे देश पूरी तरीके से अंग्रेज़ों का गुलाम बन गया था। अंग्रेज़ों के आने से बड़े ज़मींदार पैदा हुए। तो ज़मींदार आने, ज़मींदार क्या होते हैं? उनकी बहुत सारी ज़मीनें होती हैं। तो क्या करते थे अंग्रेज़, कुछ लोगों को कहते थे कि ठीक है तुम ये हमसे ज़मीन उस पर ले लो, लीज़ पे ले लो, यानी कि तुम हमें रेंट पे करते रहना और कैसे भी करके तुम इन किसानों से पैसा निकालो और हमें उसका कर दो। तो उनका मुख्य उद्देश्य लगान, लगान यानी कि अधिक से अधिक टैक्स लेना था, अधिक से अधिक मात्रा में लगान वसूल करना, टैक्स वसूल करना था। अंग्रेज़ क्या चाहते थे कि किसान ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स भरे। तो टैक्स लेने के लिए उन्होंने कुछ ज़मींदार बना दिए कि भाई ये लोग हैं कि वो इंडियन ही होते थे, ये इंडियन लोग हैं, ये किसानों से टैक्स लेंगे। अब ये वाले जो इंडियन लोग थे ना, ये खूब अत्याचार करते थे इन किसानों पर और गलत तरीके से पैसा वसूलते थे। इस तरह अंग्रेज़ों ने ऐसे वर्ग को जन्म दिया जिनके स्वार्थ अंग्रेज़ों से मिलते जुलते थे। ऑब्वियसली इस इंसान को इनसे लूटपाट में पैसा मिल रहा है, फ़ायदा हो रहा है, और फिर ये अंग्रेज़ों को भी तो मतलब अंग्रेज़ों को पैसा दे रहा है तो अंग्रेज़ों को भी बिना कुछ करे पैसा मिल रहा है। तो अंग्रेज़ क्या कर रहे हैं, इसके साथ बस इसको ताकत दे रहे हैं, पुलिस वाले दे रहे हैं और ये इनको धमका रहा है। तो मतलब ज़मींदार किसानों को धमकाते थे, खूब कर लेते थे, और फिर ज़मींदार अंग्रेज़ों को देता था और बदले में अंग्रेज़ ज़मींदार को थोड़ा बहुत पैसा रखने के लिए दे देते थे, जो ये अल्टीमेटली ज़मींदार किसानों से ही ले रहा था। तो पैसा कहाँ से जा रहा था? पैसा तो किसानों से ही जा रहा था अल्टीमेटली। ये वर्ग, ये राजा, ज़मींदार, सरकार के विभिन्न विभागों के पटवारी, गांव के प्रधान व उच्च अधिकारी थे। तो जो अमीर लोग थे वो लोगों को तो फ़ायदा हो रहा था क्योंकि वो गरीबों से खूब जितना भी चाहें उतना पैसा खसोट रहे थे।
और अंग्रेज़ों को फ़ायदा हो रहा था, वो टैक्स वसूल कर रहे थे। ये वर्ग भी आम जनता का अंग्रेज़ों की तरह खून चूसने वाले थे। अंग्रेज़ों ने प्रत्येक ज़िले में कलेक्टर की भी नियुक्ति की। ये वर्ग आम जनता से मुंह मांगे टैक्स वसूल कर अंग्रेज़ों का खजाना भरते थे। तो वही टैक्स वसूलते थे बहुत ज़्यादा और अंग्रेज़ों का खजाना भरता जाता था। इस प्रकार भारत की आम जनता को ब्रिटेन के अनेक खर्चे उठाने पड़ते थे। उनमें सेना का खर्च जैसे कैपिटेशन चार्ज, जिसे कैपिटेशन चार्ज कहा जाता था, देना पड़ता था। तो हम लोग टैक्स के फॉर्म में पूरा मतलब अंग्रेज़ जो है ब्रिटेन अमीर हो रहा था इंडिया के टैक्सेस से, उन्होंने पूरी तरीके से कब्जा कर रखा था, डंडे की नोक पे बंदूक दिखा करके उन्होंने देश पर कब्जा किया होता। हमारे ही देश के लोग जिन्हें अपना स्वार्थ निकालना था वो अंग्रेज़ों का साथ दे रहे थे। इसके अतिरिक्त अन्य खर्चों का बोझ भी भारत के कंधों पर था। बहुत सारे खर्चे, बहुत खूब टैक्स लगाए जाते थे। भारत में ब्रिटिश शासन के अंतर्विरोध, राम मोहन रॉय, बंगाल में अंग्रेजी शिक्षा और समाचार पत्र। तो भाई इतना अत्याचार होगा तो कोई तो विरोध करेगा ही। तो हम देखते हैं राजा राम मोहन रॉय ने किस तरीके से जो हमारे देश की कुरीतियाँ थी उनका विरोध किया और कैसे चली। बंगाल में अंग्रेजी शिक्षा के कई समाज सुधारक पक्ष थे। इसके अलावा शिक्षाविद अनेक प्राच्य विद्या विशारद, पत्रकार, मिशनरी और कुछ अन्य लोगों ने पाश्चात्य संस्कृति को भारत में लाने के लिए काफ़ी प्रयास किया। तो ऐसा नहीं था कि हमारे देश के लोग पूरी तरीके से हर चीज़ इनकी गलत ही कहते थे। जैसे राजा राम मोहन रॉय थे, वो ये कहते थे कि हम लोगों को अंग्रेज़ी भाषा सीखनी चाहिए, वहाँ की जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो हमें अपने देश में अपने दिनचर्या में लानी चाहिए। यद्यपि अंग्रेज़ भारत में शिक्षा का प्रचार प्रसार नापसंद करते थे, क्योंकि वे चाहते थे कि शिक्षण प्रशिक्षण के माध्यम से क्लर्क तैयार किए जाएं ताकि कम से कम वेतन पर उनसे काम कराया जा सके। तो अंग्रेज़ कोई पढ़ाना वढ़ाना नहीं चाहते थे हमें, वो तो बस चाहते थे कि कुछ क्लर्क तैयार हो जाएं जो कम पैसों में अंग्रेज़ों के लिए काम करते रहें। बट जैसे राजा राम मोहन रॉय थे, ये चाहते थे कि हमारे देश के लोग शिक्षित हों। शिक्षा के माध्यम से शिक्षित लोगों में नई चेतना जाग उठी। अब जैसे जैसे पढ़ाई, कहते हैं ना कि पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इस पढ़ने से ही हमारा दिमाग खुलता है और जब इंसान का दिमाग खुलता है, वो आगे की सोच रखता है, तो उससे देश आगे बढ़ता है, उस इंसान की खुद की भी पर्सनल ग्रोथ होती है। वे गुलामी से मुक्त होने के लिए तड़पने लगे। तो लोग अब गुलामी से मुक्त होने लगे जब उनको शिक्षा मिल गई कि भाई ये सब क्या चल रहा है, हमारे देश को लूटा जा रहा है, इसलिए फिर आज़ादी की लड़ाई शुरू हुई। लेकिन नई तकनीकी, रेलगाड़ी, छापा खाना, दूसरी मशीनें, ये सब बातें थीं जिनकी उपेक्षा नहीं की जा सकती थी। तो अंग्रेज़ काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी भी हमारे देश में लेकर के आए थे। ऐसे ही वक्त में 18, जैसे कि टेलीग्राफ, जैसे कि रेलवेज़, बट क्या है वो हमारे देश में गुलामी, मतलब हमें गुलाम बना रखा था, हमारा ही पैसा खसोटते थे और थोड़ा बहुत यहाँ पे लगा देते थे। और अगर अंग्रेज़ नहीं होते तो हमारे देश में क्या इन्वेंशंस नहीं होती, हमारे देश की साइंस टेक्नोलॉजी काफ़ी डेवलप थी। तो देखते हैं फिर आगे क्या होता है ना।
ऐसे ही वक्त में 18वीं शताब्दी में एक समाज सुधारक एवं अत्यंत शक्तिशाली व्यक्तित्व का उदय हुआ। इनका नाम था राजा राममोहन रॉय। तो एटीन्थ सेंचुरी में सोशल रिफॉर्मर राजा राममोहन रॉय आए। वह एक नई सोच के व्यक्ति थे। भारतीय विचारधारा और दर्शन की उन्हें काफ़ी उन्हें काफ़ी ज्ञान था। तो भा, भारत के दर्शन यानी कि हमारे देश की फिलॉसफी, हमारे देश का रिलीजन, इन सब के बारे में राजा राममोहन रॉय को बहुत नॉलेज थी। उन्हें अनेक भाषाओं का भी ज्ञान था। वो एक पॉलीग्लॉट थे। पॉलीग्लॉट का मतलब होता है जिन्हें बहुत सारी भाषाएं आती हैं। उन्होंने अंग्रेजी सरकार के गवर्नर जनरल को गणित, भौतिकी, विज्ञान, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान और अन्य उपयोगी विज्ञानों की शिक्षा की आवश्यकता पर जोर दिया और अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों को लागू करने, अंग्रेज़ी को लागू करने के लिए भी लिखा। तो ये सरकार से गुहार लगाते रहते थे कि हमारे देश में, इंडिया में साइंस, मैथ्स, टेक्नोलॉजी, इंग्लिश, ये सब चीज़ें पढ़ाई जाएं। आप जो ब्रिटेन में चीज़ें पढ़ा रहे हैं, साइंस की वजह से ही तो ब्रिटेन इतना ज़्यादा आगे बढ़ रहा था, तो वो सारी चीज़ें भारत में भी पढ़ाई जाए, ऐसी गुहार ये लगाया करते थे। राजा राम मोहन राय रॉय ईसाई व मुस्लिम दोनों धर्मों के संपर्क में रहे और इससे वे प्रभावित भी रहे। तो वो सिर्फ हिंदू धर्म के बारे में नहीं, बाकी सारे धर्मों के बारे में भी बहुत नॉलेज रखते थे और ये चाहते थे कि हर धर्म की अच्छाई दूसरे धर्म में जाए। वे भारतीय धार्मिक कुरीतियों व कुप्रथाओं से भारत को मुक्त करवाना चाहते थे। इसके फलस्वरूप अंग्रेजी सरकार ने सती प्रथा पर रोक भी लगा दी। तो भारत में बहुत सारी कुप्रथाएँ थी, जैसे कि सती प्रथा की भाई औरत को जिंदा जला दिया अगर उसका पति मर गया तो, तो उसकी ही, उसके पति की ही चिता में पत्नी को भी जिंदा जला दो। तो ये जो कुप्रथा थी, जो खराब प्रथा थी, इसको सती कहते थे और ये बंद करवा दी राजा राममोहन रॉय ने। राजा राममोहन रॉय वे भारतीय पत्रकारिता के प्रवर्तक भी थे, मतलब जर्नलिज्म को बहुत ज़्यादा उन्होंने बदला भी था। उनका कहना था कि समाचार पत्र एवं पत्रिकाएं मनुष्य के विचारों को जागरूक करने का माध्यम है। मतलब इंसान के जो विचार हैं उसको जागरूक करने का, उसको विचारों को खोलने का, आगे बढ़ाने का काम करते हैं न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स। अतः उनके नेतृत्व में 1818 में पहली बार एक अंग्रेजी का समाचार पत्र निकला जिसका संपादन भारतीयों ने किया था। तो 1818 में एक इंग्लिश न्यूज़पेपर निकला जिसके एडिटर्स इंडिया के थे, मतलब इंडियंस ने ही ये न्यूज़पेपर निकाला। इसके अतिरिक्त बंगाली में एक साप्ताहिक व मासिक समाचार पत्र भी इन्होंने प्रकाशित किया। तो एक वीकली और मंथली जो है मैगजीन न्यूज़पेपर टाइप का ये छापा करते थे। धीरे धीरे देश में कलकत्ता, मद्रास और मुंबई में तेज़ी से और भी समाचार पत्र निकलने लगे। फिर राजा राम मोहन रॉय की तरह और भी बहुत सारे लोग समाचार पत्र लिखने लगे। उनकी सोच थी कि भारत में पूर्ण जागरण के बिना परिवर्तन लाना असंभव है। बहुत से लोगों ने उनका समर्थन किया, जिसमें रविंद्रनाथ का परिवार उनका समर्थक था। तो रविंद्रनाथ टैगोर जो है राजा राम मोहन रॉय का काफ़ी सपोर्ट करते थे कि हमारे देश में नॉलेज से ही हमारे देश के लोगों को पढ़ाई लिखाई करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ज्ञान से ही पुनर्जागरण हो सकता है, रेनेसा यानी कि हमारे देश में एक बदलाव आ सकता है अगर लोगों के पास ज्ञान होगा, पढ़े लिखे होंगे तो। वे दिल्ली सम्राट की ओर से इंग्लैंड गए। दुर्भाग्य से 19वीं शती की शुरुआती वर्षों में ब्रिस्टल में उनकी मृत्यु हो गई। तो वो गए थे काफ़ी सारी पिटीशंस लेकर के इंग्लैंड के, भाई इंडिया में ये सब बदलाव होने चाहिए, ये सब आपको करना चाहिए, बट उनकी डेथ हो गई थी इंग्लैंड में, ब्रिस्टल में। अब हम लोग पढ़ते हैं सन 1857 की क्रांति के बारे में।
सन 1857 की महान क्रांति, जातीयतावाद। तो देखो क्या है इसमें 1857 द रिवोल्ट ऑफ 1857 जो आपने history में भी पढ़ा है उसके बारे में। भारत के उत्तरी राज्यों को छोड़कर लगभग सारा भारत अब ब्रिटिश सरकार की सहानुभूति चाहता था। मतलब उत्तरी राज्यों के अलावा बाकी पूरा जो है, बाकी सब ठीक है, ब्रिटिश के अंडर अच्छे से आ गए थे और ज़्यादा कुछ रिवोल्ट नहीं हो रहा था। बंगाल ने ब्रिटिश सरकार से संधि की थी। बंगाल जो है उसने मतलब कर लिया था, ठीक है, संधि हो गई थी। संधि मतलब समझौता हो गया था कि एग्रीमेंट वगैरह ठीक है, आराम से अंग्रेज़ अपना शासन चला रहे हैं। किसान आर्थिक तंगी से परेशान थे। उत्तर भारत में प्रजा में असंतोष और अंग्रेज़ी भावना फैल रही थी, मतलब बहुत ज़्यादा लोग परेशान थे अंग्रेजी शासन से उत्तर भारत में, नॉर्थ इंडिया में। इसी बीच मई 1857 में मेरठ की भारतीय सेना ने अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत शुरू कर दी। विद्रोह की शुरुआत गुप्त तरीके से हुई थी, लेकिन इस योजना की शुरुआत समय से पहले हो जाने के कारण योजना को बिगाड़ दिया। तो 1857 की जो क्रांति हुई थी वो थोड़ी मतलब मई में स्टार्ट हो गई थी और अच्छी प्लानिंग नहीं थी, तो बेसिकली फेल ही हो गई थी। अब यह केवल सैनिक विद्रोह होकर रह गया था, मतलब सिर्फ आर्मी का रिवोल्ट हो गया था, ज़्यादा जो है राजा वगैरह जो थे उन्होंने इनका साथ नहीं दिया था। इसे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत के पहले के रूप में देखा जाने लगा। हिंदू और मुसलमान सभी भारतीयों ने इस विद्रोह में बढ़ चढ़कर भाग लिया। यह सैनिक विद्रोह के अलावा जन आंदोलन का रूप भी बन गया। अंग्रेज़ों ने इसका दमन भारतीयों की सहायता से किया। तो अंग्रेज़ों ने इसको कुचला तो 1857 के रिवोल्ट को, बट भारतीयों की ही सहायता से। इस आंदोलन में तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई ने बढ़ चढ़कर भाग लिया था। इस विद्रोह ने ब्रिटिश शासन को हिलाकर रख दिया। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत को अपने हाथ में ले लिया। तो फाइनली अब 1857 के बाद अंग्रेज़ जो है, अंग्रेज़ क्वीन डायरेक्ट हम पर शासन करने लगी। पहले ईस्ट इंडिया एक कंपनी बना रखी थी इन्होंने इंडिया पर शासन करने के। हिंदू और मुसलमानों में सुधारवादी आंदोलन। तो 1857 का रिवोल्ट था जिसमें मतलब अनसक्सेसफुल रहा था, but first war of independence हम उसको कह सकते हैं। अंग्रेजी सरकार को हिला कर रख दिया था उसने। अब हिंदू और मुसलमानों में किस तरीके से सुधारवादी आंदोलन हुए, जो जो कुरीतियाँ थी धर्मों में उनको कैसे सुधारा गया। इस समय हिंदू और मुसलमानों के बीच कई सामाजिक कुरीतियाँ फैली हुई थी। इस समय सामाजिक सुधारकों में जिनमें जिनका नाम राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती, इन्होंने हिंदू धर्म में बहुत से सुधारवादी आंदोलनों को चलाया। राजा राम मोहन रॉय ने हिंदू ब्रह्म समाज की स्थापना करी। 19वीं शताब्दी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने महत्वपूर्ण सुधार आंदोलनों की शुरुआत करी। तो अलग अलग देखो, राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज बनाया और उन्नीसवीं शताब्दी में दयानंद सरस्वती ने भी बहुत सारे जो है विधवा विवाह, विधवा पुनर्विवाह और स्त्री शिक्षा इन पर काम किया। आर्य समाजियों का आंदोलन था, इसका नारा था वेदों की ओर चलो। ठीक है, Dayanand Saraswati back to Vedas. Arya Samaj के वेदों, आर्य समाज में वेदों की एक विशेष ढंग से व्याख्या की गई है। इसका प्रचार मुख्य रूप से पंजाब और संयुक्त प्रदेश के हिंदू वर्गों में हुआ। तो जो उधर वाला नॉर्थ इंडिया वाला रीजन था, पंजाब में और हिंदू वर्ग में इसका बहुत ज़्यादा प्रचार किया गया आर्य समाजियों के द्वारा। इस सुधारवादी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था लड़के लड़कियों में समान रूप से शिक्षा का प्रसार करना, स्त्रियों की स्थिति में सुधार करने में और दलित जातियों के स्तर को ऊपर उठाना। तो जो नीची जातियाँ थी जिनको सो कॉल्ड नीची जाति बोला जाता था, उनके स्तर को ऊपर उठाना, स्त्रियों और पुरुषों को समान अधिकार देना पढ़ाई से रिलेटेड। तो स्वामी दयानंद के समय में बंगाल में श्री रामकृष्ण परमहंस का व्यक्तित्व सामने आया। उन्होंने हिंदू धर्म और दर्शन के विविध पक्षों को आपस में जोड़कर जनता के सामने रखा। वे सांप्रदायिकता के विरोधी थे। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सभी धर्म सत्य की ओर जाते हैं। तो जो ये थे ना रामकृष्ण परमहंस, ये स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। स्वामी विवेकानंद के ये गुरु थे और इन्होंने ये बताया था, एक शांति का संदेश दिया था कि सारे के सारे धर्म बराबर होते हैं, एक जैसे होते हैं, हमें लड़ाई झगड़े नहीं करने चाहिए। स्वामी विवेकानंद ने गुरु भाइयों की सहायता से रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी थी। उन्होंने हिंदू धर्म और दर्शन के विविध पक्षों को आपस में जोड़कर जनता के सामने प्रस्तुत किया था। 1893 में शिकागो में अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन में भाग लिया था। अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन जिससे स्वामी विवेकानंद पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गए थे, वो शिकागो का सम्मेलन था 1893 का। विवेकानंद ने भारत के दक्षिणी छोर से कन्याकुमारी से हिमालय तक अपने सिद्धांतों को फैलाया। तो पूरे देश में स्वामी विवेकानंद के सिद्धांत फैल गए थे। 1902 ईस्वी में 39 वर्ष की आयु में ही उनकी मृत्यु हो गई थी। विवेकानंद के समकालीन रविंद्रनाथ ठाकुर थे। टैगोर परिवार ने बंगाल के सुधारवादी आंदोलनों में बढ़ चढ़कर भाग लिया था। रविंद्रनाथ टैगोर नोबेल लॉरिएट, जिनको कौन सी किताब के लिए मिला था नोबेल पुरस्कार, अगर पता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए। उन्होंने जलियांवाला बांड जलियांवाला कांड के विरोध में अपनी सर की उपाधि त्याग दी थी। किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने। शिक्षा के क्षेत्र में शांति निकेतन उनकी प्रमुख देन थी। तो शांति निकेतन भी बनाया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। वे रूसी क्रांति के प्रशंसक थे, रशियन रिवॉल्यूशन जो कि हुआ था, है ना, 1918 में। उसमें शिक्षा के प्रसार, संस्कृति, स्वास्थ्य और समानता की चेतना के वो बहुत ज़्यादा कि इक्वालिटी इक्वालिटी है ना, इक्वालिटी की बात की गई थी रशियन रिवॉल्यूशन में, तो ये बात रविन्द्रनाथ टैगोर को बहुत अच्छी लगती थी। उनका मानना था कि यही तत्व व्यक्ति के इक्वालिटी ही समाज में होनी चाहिए। टैगोर और गांधी दोनों मानववादी थे, यानी कि ह्यूमैनिज्म को फॉलो करते थे कि ह्यूमन जो है वो दूसरे ह्यूमन को अपने जैसा समझे। उन्होंने लोगों को संकीर्ण विचार, छोटी विचारधाराओं से बाहर निकालने की बात कही टैगोर और गांधी ने। गांधी जी विशेष रूप से आम जनता के आदमी थे, जो भारतीय किसान के रूप में थे। टैगोर मूलतः विचारक थे और गांधी अनवरत कर्मठता के प्रतीक थे। तो टैगोर जो है एक वो थे, मतलब विचारक थे, सोच और अपनी मतलब कहानियाँ लिखा करते थे और लोगों को जागरूक करने की कोशिश किया करते थे। और गांधी जो है वो ये कहते थे कि कर्म ही पूजा है, यही कोट है गांधी जी का। उसी समय एनी बेसेंट का भी बहुत प्रभाव पड़ा। बहुत सी बातें मुसलमान जनता में भी समान रूप से प्रचलित थी।
इन दोनों ने अपने अपने तरीके से जनता में नई विचारधारा का संचारण, संचार करना चाहा। तो एनी बेसेंट जो थी वो फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट थी कांग्रेस की। एनी बेसेंट ने भी काफ़ी मतलब होम रूल लीग बनाई थी, काफ़ी इनका भी इंपॉर्टेंट रोल था। श्रीमती एनी बेसेंट आयरलैंड की रहने वाली महिला थी। उन्होंने भारत में होम रूल चलाया जिसका उद्देश्य अंग्रेज़ों से भारतीयों को आंतरिक स्वतंत्रता दिलाना था। तो ये आज़ादी की मतलब पूर्ण आज़ादी की नहीं बट एक हाँ होम रूल की ये बात करती थी कि बाकी ज़्यादातर चीज़ें जो है उस पर इंडिया के लोग ही अपनी सरकार चलाएं। 1857 के विद्रोह के बाद भारतीय मुसलमान ये तय नहीं कर पा रहे थे कि घर कि वह घर जाएं। अंग्रेज़ों ने उनके साथ अत्यधिक दमनपूर्ण रवैया अपनाया था। सन 1870 के बाद संतुलन बनाने के लिए अंग्रेजी सरकार अनुकूल हो गई। तो 1857 के बाद बहुत मतलब दबाव बनाया था, बहुत ही अत्याचार किए थे अंग्रेज़ों ने मुसलमानों पर। फिर 1870 आते आते उनको मतलब डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपनाने लगे कि हिंदू मुस्लिमों मुसलमानों को बांटो और राज करो की राजनीति फिर अंग्रेज़ों ने अपनानी शुरू कर दी। इसमें से सैयद अहमद खान ने महत्वपूर्ण किसमें सैयद अहमद खान ने कि भाई अंग्रेज़ जो है वो मुसलमानों की तरफ झुक जाए, मुसलमानों को फेवर करें, इसके लिए सैयद अहमद खान ने काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्हें यह विश्वास था कि ब्रिटिश सत्ता के सहयोग से मुसलमानों की स्थिति बेहतर हो सकती है। उन्होंने मुसलमानों में ब्रिटिश विरोधी भावना कम करने की कोशिश की। तो मुसलमानों के अंदर जो है सर सैयद अहमद खान जो थे उन्होंने मुसलमानों को ये समझाया कि जो ब्रिटिश शासन है वो मुसलमानों के साथ है, इस तरीके की बातें इन्होंने समझाई। सर सैयद अहमद खां का प्रभाव मुसलमानों के उच्च वर्ग के कुछ ही लोगों तक सीमित था। 1912 में मुसलमानों के दो नए साप्ताहिक निकले, उर्दू में अल हिलाल और अंग्रेजी में कॉमरेड। अबुल कलाम आज़ाद का अलीगढ़ कॉलेज में सर सैयद खां से संबंध था। अबुल अबुल कलाम आज़ाद ने पुरातनपंथी और राष्ट्र विरोधी भावना के गढ़ पर हमला किया, जिससे बुजुर्ग नाराज़ हुए पर युवा पीढ़ी में उत्तेजना भर दी। तो ये अबुल कलाम आज़ाद, इन्होंने कहा कि भाई अंग्रेज़ सही नहीं है, जैसे कि ये कह रहे थे ना इससे पहले कि भाई सर सैयद अहमद खान की भाई जो है अंग्रेज़ बढ़िया है और मुसलमानों को अंग्रेज़ का साथ, अंग्रेज़ों का साथ देना चाहिए, बट इन्होंने कहा अबुल कलाम आज़ाद ने कि भाई अपना देश है और अंग्रेज़ अपने देश पे अत्याचार कर रहे हैं वो गलत है। अब तिलक और गोखले के बारे में देखते हैं। ए ओ ह्यूम ने 1885 में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 में स्थापित हो गई थी। जब 1885 में निर्मित नेशनल कांग्रेस अपनी प्रौढ़ावस्था में आई तो इसके नेतृत्व का ढंग बदला, मतलब थोड़ी और आगे बढ़ी तो इसका जो है मॉडरेट था पहले कि ठीक है प्रे प्ली पिटिशन और अंग्रेज़ों के सामने झुक जाओ और उनसे कहो ये कर दो, माई बाप ये कर दो, ये सब चीज़ें, बट फिर थोड़ा गर्म अंदाज में आए कि भाई हम विद्रोह करेंगे। तो ये था तिलक, और तिलक ने ये ये वाली भावना फैलाई थी। जब इनके संरक्षण बने थे वे अत्यधिक आक्रमणकारी वह अवज्ञा आज्ञाकारी थे और निम्न वर्ग छात्र व युवा लोगों के प्रतिनिधि थे। ये मतलब जो तिलक थे ना, तिलक मतलब बिल्कुल फेमस थे लोगों में कि भाई ऐसे कर दो वैसे कर दो, अंग्रेजी सरकार गलत कर रही है, खूब खुल के बोलते थे। उनमें कई तरह के योग्य ओजस्वी नेता उभर कर आए कांग्रेस में। इसमें इसके सच्चे प्रतिनिधि थे महाराष्ट्र के बंगा बाल गंगाधर तिलक और गोपाल कृष्ण गोखले।
संघर्ष का पूरा माहौल तैयार हो गया था, जिसे बचने जिसे बचाने के लिए दादा भाई नौरोजी लाए गए। 1907 में हुए संघर्ष में उदार दल की जीत हुई, लेकिन बहुसंख्यक समाज के लोग तिलक के पक्ष में थे। इस समय बंगाल में हिंसक घटनाएं हो रही थी। तो देखो 1905 में बंगाल का विभाजन कर दिया गया था, तो कांग्रेस के दो धड़ बन गए थे, एक था गरम दल, ठीक है, गरम दल, और एक था नरम दल। गरम और नरम, अच्छा ये ग है और ये ना है, ठीक है, गरम दल और नरम दल। तो गरम दल जो था वो ये कहता था कि अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह करो, और जो कांग्रेस का ही एक धड़ा था नरम दल, वो ये कहता था भाई विद्रोह वगैरह मत करो, अंग्रेज़ों की बात थोड़ी थोड़ी मान के चलो। तो इस वजह से कांग्रेस का बंटवारा हो गया था उन्नीस सौ पाँच में। उन्नीस सौ पाँच में तो जो है बंगाल का विभाजन हो गया था, ठीक है, जो बंगाल स्टेट है। और 1907 में कांग्रेस जो पार्टी थी उसमें दो हिस्से हो गए थे, गरम दल और नरम दल में। तो ये सब चीज़ें हुई थी। अब आगे का जो है हम लोग, मतलब ये चैप्टर तो कंप्लीट हो गया है, Antim daur ek है ना। Antim daur दो में हम और आगे हमारे इंडिपेंडेंस का क्या क्या कैसे रहा वो देखेंगे। अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.